हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में मुगल साम्राज्य के एक महत्वपूर्ण शासक aurangjeb के जीवन परिचय और उसके नीतियों के बारे में इस वीडियो में देखने वाले हैं। उम्मीद है आप लोग को इस वीडियो को जरूर इंतजार रहा होगा और ये जो aurangjeb के बारे में जो लाइफ है और उसके ज़िंदगी के बारे में पढ़ना आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। अगर आपका एग्जाम का सिलेबस में अगर ये है तो समझ लीजिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट के कैटेगरी में है, ठीक है। तो चलिए aurangjeb के बारे में हम लोग समझते हैं कि aurangjeb था कौन। तो और पहले मैं बता दूं कि aurangjeb मुगल साम्राज्य था, मुगल शासक था, ठीक है, मुगल शासक था, मुगल शासक था। तो मुगलों में सबसे पहला शासक तो था बाबर, ये आपको पता ही होगा। और aurangjeb उसमें से जो बाद के शासकों में था वो था, था aurangjeb. और aurangjeb जो है शाहजहाँ का बेटा था। शाहजहाँ आपने जहाँ सुना होगा, शाहजहाँ ने ताजमहल बनाया अपने वाइफ मुमताज महल के याद में, तो वही शाहजहाँ का बेटा ही यह aurangjeb रहता है। लेकिन जितना भी मुगल शासक रहे थे उसमें बड़ी आ, आ, बड़ी विवादपूर्ण नीतियाँ बनाने वाले aurangjeb रहे थे, ठीक है। तो चलिए ये क्या क्या किया, नीति अपनाए, क्या विवाद रहा इसके लाइफ के प्रति, और इसके अलावा इसने और क्या क्या काम किया, इसको इस वीडियो में समझने वाले हैं। पहले मैं बता दूं कि aurangjeb, देखिए aurangjeb का जन्म 3 नवंबर 1618 को गुजरात में हुआ था, ठीक है। 3 नवंबर 1618 को गुजरात में aurangjeb का जन्म होता है। वे शाहजहां और मुमताज महल के संतान थे। हमने पहले बताया कि शाहजहां और मुमताज महल, जान रहे हैं आप कि शाहजहां ने मुमताज महल के याद में ही तो ताजमहल बनाया, तो वही है, उसी का बेटा है था aurangjeb. और उत्तराधिकारी के युद्ध में विजय प्राप्त करने वाला aurangjeb सोलह सौ अंठावन में गद्दी पर बैठा। पहले मैं बता दूं कि aurangjeb गद्दी में बैठा तो सबसे पहले उसने अपने भाइयों और अपने यहाँ तक कि अपने पिता को सबको हराया। सारे भाइयों, जो तीन भाई थे, उसने अपने तीन भाई को मार डाला। तो वो सोच रहा था कहीं सारे भाई दूसरे से लड़ रहे थे कि मैं गद्दी में बैठूंगा, तो वो भाई बोल रहा था मैं गद्दी में बैठूंगा, तो उसने अपने तीन बाकी तीन भाइयों को मार दिया और उसके अलावा अपने बाप को शाहजहां को आगरा में कैद कर दिया। सोचिए इतना काम किया और उसके बाद ये खुद गद्दी में बैठ गया aurangjeb. तो सोचिए ये अपने लाइफ का अपने फैमिली के प्रति कितना निर्दयी रहा था, तो लोगों के बारे में ये क्या सोचने वाला, कुछ नहीं सोचेगा। तो aurangjeb ने भारतीय उपमहाद्वीप पर लगभग आधी सदी तक राज किया था। भारतीय उपमहाद्वीप में समझिए, भारत में आधी सदी तक इसने राज किया था। उसके बाद देखते हैं कि aurangjeb को सबसे विवाद विवादास्पद मुगल शासक माना जाता है, क्योंकि उन्होंने गैर मुसलमानों के प्रति जजिया कर जैसी भेदभावपूर्ण नीतियाँ लागू की थी। आपने पहले पढ़ा है, पहले आपने क्या पढ़ा है कि अकबर जो है तो बहुत सहिष्णु थे और उसने क्या किया था, तीर्थ यात्रा कर और जो जजिया कर था जो हिंदुओं पर लिया जाता था, जो गैर मुस्लिम थे उनसे जो कर दिया जाता था, जजिया कर को उसने समाप्त कर दिया था। लेकिन जो aurangjeb थे उसने उस जजिया कर को वापस ले आया था, यानी कि गैर मुसलमानों को जजिया कर अब देना जरूरी था।
हिंदुओं के प्रति ये काफ़ी कड़क थे, ठीक है। उसके शासन में बड़ी संख्या में हिंदू मंदिरों को नष्ट कर दिया गया, यानी कि हिंदू मंदिरों को उसने बड़ी बेरहमी से नष्ट किया। हिंदुओं के प्रति इनका कोई आ, कोई विचार ही नहीं था। aurangjeb ने पूरे साम्राज्य पर शरीयत आधारित फतवा ए आलमगीरी लागू किया और सिखों के गुरु तेग बहादुर को भी उनके आदेश के तहत मार दिया गया। उसने क्या, पहली बात तो aurangjeb ने क्या किया कि हिंदुओं के प्रति बड़ा कड़ा रुख अपनाया। उसके बाद मुस्लिम जो होता है, मुस्लिम नीति जो शरीयत का नियम होते हैं उनको पूरे राज्य में लागू करवाया। इसके अलावा जो सिख के जो गुरु थे, गुरु तेग बहादुर, उनका तो सिर कलम करवा दिया, यानी कि सिर कटवा दिया, उसे मरवा दिया था, यानी कि कितना ये खड़ूस रहे थे। उसके बाद देखते हैं कि aurangjeb की धार्मिक नीति। aurangjeb को लेकर धार्मिक नीतियाँ काफ़ी कट्टर थी। उसने अपने धर्म इस्लाम को प्रचार करने के लिए हिंदुओं, गैर मुसलमानों को काफ़ी नुकसान पहुंचाया था। aurangjeb को कट्टर मुसलमान कहा जाता है। उसने इस्लाम धर्म का प्रचार व प्रसार करवाया और कुरान को शासन का आधार बनाया, ठीक है। इस्लाम धर्म का बहुत ज़्यादा प्रचार करवाया, सभी को बताया कि इस्लाम धर्म सबसे अच्छा है। उसके बाद कुरान का भी प्रचार, उसका शासन का आधार बनाया, ठीक है। उन्होंने सिक्कों पर कलमा खुदवाना, नौरोज का त्यौहार मनाना और भांग की खेती करना, गाना बजाना पर रोक लगा दिया। पहले क्या होता था, सिक्कों पर कलमा लिखा जाता था, नौराज का नौरोज का त्यौहार मनाया जाता था, भांग की खेती की जाती थी, शराब वगैरह, गाना बजाना सब कुछ होता था। लेकिन क्योंकि इसने शरीयत के नियम को लागू करवाया, कुरान के नियम को लागू करवाया, तो उसने सारे चीज़ को उसने रोक लगा दी। ये कट्टर मुस्लिम था ये, ठीक है। आगे देखिए, सोलह सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। ये सती प्रथा एक अच्छा काम इसने किया था कि सती प्रथा पर रोक लगा दिया था, लेकिन पुनः कर, लेकिन तीर्थ कर पुनः लगाया। तो तीर्थ यात्रा पर कर जो लगता था उसको लगा दिया इसने। जो तीर्थ यात्रा जो भी जिसको भी करना है उसको कर देना पड़ेगा। फिर हिंदू त्योहारों पर प्रतिबंध लगा दिया। यहाँ पर डेट मिसिंग है, ठीक है। ये हिंदू जो त्यौहार होते थे, हिंदू लोग बहुत सारे त्यौहार मनाते थे, उन पर रोक लगा दिया। बोले हिंदू कोई भी हिंदू कोई भी त्यौहार यहाँ पर नहीं मनाए, क्योंकि यहाँ पर सारे मुस्लिम के त्यौहार मनाए जाएंगे, मुस्लिम के नियम ही यहाँ पे चलेंगे। और उसके अलावा सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में उन्होंने हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया। बोला का बोला अपने अपने शासकों को कि जितने भी राज्य में हिंदू मंदिर है सारे को तोड़ दो। कुछ नामी मंदिर है जिसको तोड़ा गया था। देखिए, aurangjeb ने बनारस के विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशव राय मंदिर को तोड़वा दिया था, ठीक है। और उन्होंने शरीयत के विरुद्ध लिए जाने वाले लगभग अस्सी करों को समाप्त कर, करवा दिया। ऐसे जित सारे कर समाप्त कर दिए जो शरीयत के खिलाफ थे। तो इस तरह से कुल लगभग अस्सी कर को उसने हटा दिया था जो कि शरीयत के खिलाफ थे। तो ये सारे बातें रहे तो जो aurangjeb ने अपने दरबार अपने समय में किए थे, ठीक है। उसका जीवन परिचय और उसकी जो धार्मिक नीतियां हैं वो सारे इस वीडियो में हमने कवर करवाया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों में शेयर कर दें, अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में।